नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रेम में या फिर रिलेशनशिप में दो व्यक्ति हैं, पुरुष की यदि मीन राशि है और यदि स्त्री की Makar Rashi है तो उनके जो रिलेशनशिप है, उनका जो प्रेम है वो किस प्रकार से आगे बढ़ सकता है, ऐसी कौन सी बातें हैं जिस पर अमल करना आवश्यक है, ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि टालनी चाहिए। उसी प्रकार बात यदि ब्रेकअप तक पहुंचे तो क्या करना चाहिए, प्रेम में दोनों की जो अपेक्षा है, एक्सपेक्टेशन है, वो किस प्रकार की होती है, उसी प्रकार दोनों का जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो किस प्रकार का होता है, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों के स्त्री पुरुष यदि परस्पर प्रेम या फिर रिलेशनशिप में होंगे तो उनका जो प्रेम है वो किस प्रकार से आगे बढ़ सकता है, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मीन राशि के पुरुष और Makar Rashi की जो स्त्री है उनके रिलेशनशिप के बारे में। सबसे पहले मीन राशि के जो पुरुष है उनका इनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है उसके बारे में चर्चा करेंगे। मीन राशि के बारे में अगर कहा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में व्यय भाव में आने वाली यह राशि है, स्त्री राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो गुरु है। इस राशि का जो तत्व है वह जल तत्व है और ये जो राशि है वो द्विस्वभाव की राशि है। तो सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात जो कि मीन राशि के जो पुरुष है उनमें देखे जा सकते हैं वो होता है उनका व्यक्तित्व। इनका जो व्यक्तित्व होता है वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव होता है, मतलब पुरुष होने के बावजूद भी काफी ज्यादा इनमें जो सौंदर्य है वो देखा जा सकता है। रहन सहन भी इनका काफी नीट एंड क्लीन होता है। तो फैशन के मामले में अगर देखा जाए तो डार्क फैशन तो ये नहीं करते, लेकिन सोबर फैशन होता है और जो कि काफी उनको भाता भी है। उसी प्रकार इनका जो नेचर होता है वो भी काफी डेलिकेट देखा जा सकता है, बहुत ही ज्यादा इमोशनल होते हैं, छोटी मोटी बात को मन में लगा लेते हैं। उसी प्रकार एक दिन में ही कई प्रकार के जो मूड स्विंग है वो भी इनमें देखे जा सकते हैं। तो ये बात छोटी छोटी बातों को लेकर नाराज होना या फिर छोटी छोटी बातों में आनंद लेना, ये जो बात है वो भी इनमें देखी जा सकती है। हमेशा फ्रेशनेस इनमें देखा जा सकता है। तो इनमें ट्रांसपेरेंसी जो होती है वो भी काफी अच्छी होती है। जो बात अपने हृदय में है वही इनकी जुबान पर देखी जा सकती है, इस वजह से ट्रस्टवर्दी होते हैं। किसी भी व्यक्ति के प्रति अनजाने में उनके साथ उनके साथ या फिर उनके बारे में कुछ गलत नहीं करते, जो कि काफी अच्छी बात होती है। उसी प्रकार इस राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो अपने शब्दों से भी दूसरे जो व्यक्ति है वो हर्ट ना हो, इसी प्रकार आ, मतलब ऐसे ये आ, इंसान देखे जा सकते हैं। इनमें जो इंसानियत होती है वो बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। दूसरों को मदद करने की जो बात है वो इस राशि में काफी अच्छे देखे जा सकते हैं। मतलब सामने वाला व्यक्ति पहचान का हो या ना हो, लेकिन उसको मदद करने के लिए जरूर जाएंगे। तो खासी अच्छी ये जो राशि है वो देखी जा सकती है। सॉफ्ट नेचर इनमें देखा जा सकता है। तो इसी वजह से इनमें hard working nature, goal orientation या फिर डिसिप्लिन या फिर ये जो बातें हैं, ये जो गुण है वो इनमें नॉर्मली देखे नहीं जाते, लेकिन इसके बावजूद भी जीवन में काफी अच्छे तरीके से सेटलमेंट इनको इनको आती है।
इसके पीछे के कारण भी यही होता है ये जो राशि है इनमें जो लक फैक्टर होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। तो लक की वजह से ही इस राशि के जो पुरुष हैं वो जीवन में काफ़ी अच्छे तरीके से सेटल होते हुए दिखाई देते हैं। हालांकि इनके जो ग्रास्पिंग होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, मतलब आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति इनमें काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। अब यहाँ पर एक जो बात है इस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। इस राशि के जो पुरुष होते हैं थोड़ा सा डे ड्रीमर होते हैं, मतलब सपनों में जीने वाले होते हैं, सपनों में आनंद लेने वाले होते हैं, क्योंकि वो इमोशनल भी ज़्यादा देखे जा सकते हैं। होता क्या है कि इस राशि के जो पुरुष हैं इनके इर्द गिर्द जो भी व्यक्ति होते हैं इनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं मन ही मन के सामने वाला जो व्यक्ति है वो भी इनको नर्चर करे, इनके बारे में बहुत ज़्यादा ख्याल करे। लेकिन अगर ऐसी बात बहुत ही क्लोज ऐसे व्यक्ति से नहीं होती तो नाराज़ होते हैं और इनकी जो नाराज़गी होती है वो आपको दिखे कि नहीं, अंदर ही अंदर खुद को कोसने लगना शुरू हो जाते हैं, खुद को अंडर एस्टिमेट करते हैं। कई कई दफ़ा ये जो बात है इतनी एक्सट्रीम पर जाते हैं कि इनको रात रात भर नींद भी नहीं आती। कभी कभी छोटी छोटी बातों को लेकर भी बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हैं और खुद को अंडर एस्टिमेट करते हैं, जिस वजह से साइकोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशन जो है वो इनमें नॉर्मली देखे जाते हैं। इस पर काम करना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक। मतलब होता क्या है कि सभी प्रकार के सुख होने के बावजूद भी इस राशि के जो पुरुष है वो मन ही मन खुद को कोसते हैं और इस इनके जो दुख होते हैं वैसे देखा जाए तो काफ़ी नॉर्मल होते हैं, लेकिन उनके लिए वो काफ़ी बड़े होते हैं। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, शेयरिंग करना काफ़ी आवश्यक है। और इस इस राशि के जो पुरुष है अपने सुख जो है वो शेयर करेंगे, लेकिन अपने जो जो दुख है वो नॉर्मली शेयर नहीं करते। इस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि जो प्रॉब्लम जितना भी आप दबा दबा के रखोगे जो दुख है वो आपके आपके व्यक्तित्व के किसी और पहलू में से वो बाहर आता हुआ डिप्रेशन, एंजाइटी इस प्रकार के जो प्रॉब्लम है वो आप में देखे जा सकते हैं। जो इन चीज़ों पर जो बात है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब हम चर्चा करेंगे कि Makar Rashi की जो स्त्री है वो किस प्रकार की होती है। Makar Rashi के बारे में अगर कहा जाए तो काला पुरुष की कुंडली में दशम भाव में या फिर कर्म स्थान में आने वाली यह राशि है, स्त्री राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वह शनि है। इस राशि का जो तत्व है वह पृथ्वी तत्व है और ये जो राशि है यह चर स्वरूप राशि है। अब यहाँ पर जो Makar Rashi की जो स्त्री, इनका जो सौंदर्य होता है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है, रहन सहन भी काफी अच्छा होता है। उसी प्रकार मैच्योर्ड होते हैं, मतलब अपने उम्र से इनकी जो सोच होती है वह काफी आगे देखी जा सकती है। जीवन में काफी प्रकार के एक्सपीरियंस या फिर अनुभव से जाने अनुभव में से जाने के कारण इनमें जो एक्सपीरियंस होता है, इनमें जो इनको जो अनुभव होता है जीवन का वो काफी अच्छा देखा जा सकता है। बहुत ही ज्यादा हार्ड वर्किंग होते हैं और हार्ड वर्क भी इस प्रकार से होता है कि सामने वाले व्यक्ति को पता भी न चले, मतलब इनका जो पूरा रख रखाव है उससे आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये कितना हार्ड वर्क करते हैं। कंसिस्टेंसी इनमें बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। एक ही प्रकार का काम कई महीनों तक, कई सालों तक करने के लिए जो पेशेंस पेशेंस चाहिए होता है वो इनमें बहुत ही अच्छा देखा जा सकता है। काफ़ी अच्छा धैर्य इनमें देखा जा सकता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात होती है। उस प्रकार इस राशि की जो स्त्री होती है वो इन डेप्थ इनकी जो सोच होती है वो देखी जा सकती है। किसी भी मसले पर वो काफ़ी बहुत ही अंदर तक सोचती है, बहुत ही इनडेप्थ सोचती है। डिसीजन लेने में थोड़ा सा टाइम लेंगे, लेकिन जो भी डिसीजन हो रहेंगे वो कंफर्म रहेंगे, उस पर अमल करेंगे और कमिटमेंट इनमें बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने वाली यह राशि है। अब यहाँ पर इनको पता होता है कि आपको किस तरह से इस दुनिया में आपको जीना है। पैसों का महत्व इनको काफ़ी अच्छे तरीके से पता होता है, इसलिए पैसे खर्च करने के मामले में भी काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करने वाली यह राशि है। अब यहाँ पर इस राशि में जो श्रवण नक्षत्र आता है वो थोड़ा सा स्पेशल होता है। श्रवण नक्षत्र की जो स्त्री है, इन पर किसी ना किसी प्रकार की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आती हुई देखी जा सकती है, मतलब उनको निभाना ही पड़ता है किसी ना किसी प्रकार की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो लेकिन मैच्योर्ड काफ़ी होते हैं, सोच विचार इनमें काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। अब यहाँ पर कई दफ़ा ऐसे देखा, कई दफ़ा ऐसे मिसअंडरस्टैंडिंग या फिर मिसकंसेप्शन होता है कि इनमें जो इमोशंस है वो थोड़े कम है। इमोशंस होते हैं लेकिन उनका शो ऑफ नहीं होता। इस राशि की जो स्त्री है इनमें ये बात होती है कि शो ऑफ ये इस राशि की जो स्त्री है वो नहीं करती, और इनकी जो वाणी होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा नहीं बोलेंगे। नॉर्मली स्त्री वर्ग में ये गॉसिपिंग की जो बात है, शेयरिंग करने की जो बात है वो ज़्यादा होती है, लेकिन आ, Makar Rashi की जो स्त्री है उनमें ये बात नॉर्मली देखी नहीं जाती। अब हम जैसे चर्चा कर रहे थे कि यदि मीन राशि के पुरुष और Makar Rashi की जो स्त्री है वे यदि परस्पर रिलेशनशिप में आ जाए तो इनकी जो रिलेशनशिप है वो बहुत ही अच्छी तरीके से आगे बढ़ेगी। दोनों जो राशियां हैं वो सॉफ्ट है। अब यहाँ पर जो Makar Rashi की जो स्त्री है वो काफ़ी इनडेप्थ होती है, काफ़ी ज़्यादा मेच्योर्ड होती है। अब ये जो बात है वो मीन राशि के जो पुरुष है उनमें देखी नहीं चाहिए, तो मीन राशि के जो पुरुष इनके जो मूड स्विंग है वो ज़्यादा देखे जाए, छोटी छोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा सोच विचार करने वाले होते हैं। ये बात मीन राशि की जो Makar Rashi की जो स्त्री है उनमें नहीं देखी जा देखी जा देखी जा सकती। लेकिन एडजस्टमेंट की जो बात है वो दोनों तरफ होती है, मतलब मीन राशि के जो पुरुष है उनके बारे में भी देखी जा सकती है, या फिर Makar Rashi की जो स्त्री है उनके बारे में भी देखी जा सकती है। और किसी भी रिलेशनशिप के लिए एडजस्टमेंट जो है वो काफ़ी मायने रखती है। अगर आप एडजस्टमेंट करते हो तो बातें है जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकती है। इनकी जो रिलेशनशिप है वो भी इसी प्रकार से आगे बढ़ती है। सिर्फ दो बातें हैं जिस पर ध्यान देना आवश्यक है। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात कमिटमेंट। देखिए मी, मीन राशि के जो पुरुष है वो जल्दी से कमिटमेंट नहीं दे पाते, मतलब किसी भी, हालांकि कमिटमेंट के बारे में ही नहीं, किसी अन्य विषय पर भी, मसले पर भी वो जल्दी से निर्णय नहीं ले पाते और कमिटमेंट भी रिलेशनशिप में जल्दी नहीं दे पाते। ये बात Makar Rashi की जो स्त्री इनको खटकती है, मतलब वे रिलेशनशिप में ही उसी वक्त आते हैं जब भी वो कमिटमेंट के लिए तैयार हो। तो अगर कमिटमेंट सामने से नहीं मिलती तो मीन Makar Rashi की जो स्त्री है वो धीरे धीरे रिलेशनशिप से बाहर निकलेगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इस विषय पर ध्यान देना आवश्यक है। उसी प्रकार जो स्पेंडिंग का मामला है, मतलब मीन राशि के जो पुरुष है, मैंने जैसे कहा कि लक फैक्टर तो काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन आ, फ्यूचर के बारे में नहीं सोचते। इनकी जो स्पेंडिंग कैपेसिटी होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है, जो कि Makar Rashi की जो स्त्री है उनको बिल्कुल भी नहीं पाती। छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन इस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि मैंने जैसे कहा कि Makar Rashi की जो स्त्री है वो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड होती है, काफ़ी ज़्यादा दूर की सोचने वाली होती है। अगर उनको लगता है कि सामने वाला व्यक्ति ठीक नहीं है तो वो खुद से ही रिलेशनशिप से बाहर निकलेगी, किसी भी प्रकार के बड़े ऐसे ये नहीं करके सिंपली वो बाहर निकलेगा, आपको पता नहीं चलेगा। लेकिन इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। इसके बावजूद अगर कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आते हैं तो आपकी जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, क्योंकि जो राशियाँ होती है वो सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है। हर एक कुंडली में चंद्रमा के अतिरिक्त बाकी ग्यारह ग्रह भी होते हैं, वो अपने अपने तरीके से कुंडली पर असर करते हैं। वो कौन से हैं, किस प्रकार के हैं, आपकी जो कुंडली है वो देखकर इसके बारे में ज़्यादा कुछ कहा जा सकता है। तो दोस्तों ये था Meen Rashi के पुरुष और Makar Rashi की जो स्त्री है, वे यदि परस्पर रिलेशनशिप में होंगे तो उनकी जो रिलेशनशिप है वो किस प्रकार से आगे बढ़ सकती है, इस विषय पर विचार। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।